अचानक से याद आ गई जेठानी जी को फैमिली की। तो फाइनली जेठानी जी की याददाश्त जो कि इनके मतलब के टाइम पे चली गई थी, तो इन्हीं के मतलब के टाइम पे वापस आ गई है। तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ और बिल्कुल मस्त होंगे। तो भाई जेठानी जी की याददाश्त जो कि उस टाइम पे चली गई थी जब इन्हें निक्कू के सब्सक्राइबरों की ज़रूरत थी, जब इन्हें लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत थी, जब इन्हें व्यूज़ की ज़रूरत थी, उस टाइम पे या जेठानी जी की याददाश्त चली गई थी। उस टाइम पे ये भूल गई थी कि यहाँ पे अगर फैमिली का मैटर मैं लेके आती हूँ तो तीसरे बोलेंगे, और जब तीसरे बोलेंगे तो मुझे तकलीफ़ होगी, मुझे कष्ट होगा। तो नहीं जी, तब तो जो इनके सपोर्टर थे वो इनको बहुत सपोर्ट करते थे, तो इन्हें बहुत खुशी मिलती थी। ये कहते हैं ना, बिल्कुल रिलैक्स मोड में जाके सो जाती थी। इन्हें बड़ा मज़ा आता था, आनंद आता था और उनकी videos को ये बहुत ही इंजॉय करती थी। तब इन्हें कोई तकलीफ़ नहीं हुआ करती थी कि भाई तीसरा कैसे बोल रहा है मेरी फैमिली के मैटर में, तीसरे ने हिम्मत कैसे की बोलने की, मेरी फैमिली है ये, पड़ोसी की फैमिली नहीं है जिसे कोई कुछ भी बोल के निकल जाए। तो नहीं जी, तब यहाँ पे जेठानी जी को कोई तकलीफ़ नहीं होती थी और जेठानी जी को बिल्कुल भी फील नहीं होता था कि भाई ये फैमिली मेरी खुद की है, मेरी अपनी है, मेरी सासू माता मेरे ही पति की माँ है। लेकिन आज अचानक से याद आ गई जेठानी जी को कि ये सासू माता मेरी अपनी है, मेरे पति की माँ है। तो भाई इसलिए ये समझा रही हैं उन लोगों को जो लोग यहाँ पे कुछ भी बोलते हैं इनकी फैमिली के लिए, भाई मत बोलिए, क्योंकि तीसरा कोई बोलता है ना फैमिली में तो दुख तो देखो होता ही है। मतलब वाह, किस तरीके से मजाक उड़ाया गया है ना इन इन्हों के जो सपोर्टर है इनके, इन्हें जो सपोर्ट करते हैं उनके बारे में भी यहाँ तो जेठानी जी नहीं सोची। क्यों नहीं सोची? क्योंकि इनका आज मतलब है। आज इन्हें अपनी फैमिली इसलिए याद आ रही है क्योंकि इन्होंने लिया है लीगल एक्शन, और उस एक्शन के लिए इन्हें ज़रूरत है अपनी फैमिली की, क्योंकि पहला सवाल तो इनसे ही किया जाएगा, तो भाई आखिर आपने ऐसा क्यों किया, आपने अपनी फैमिली को इस तरीके से सोशल मीडिया पे बदनाम क्यों किया। अगर फैमिली से कोई भी एक उठ करके एक नोटिस डाल दिया जेठानी जी के खिलाफ कि भाई यहाँ पे सब कुछ हमारी बड़ी भाभी जी की वजह, बड़ी बहू की वजह हुआ है, सारा किया धराया इनका ही है, इनकी वजह से हमने बहुत कुछ झेला है, तो फिर तो जेठानी जी का सारा पासा ही उल्टा पड़ जाएगा ना। सोच के देखिए जरा, है ना। तो वाह, क्या माइंड और क्या गेम खेला है जेठानी जी ने। इन्होंने सोचा कि मैं पहले ही अपनी फैमिली की तरफ से डाल देती हूँ ताकि हमारी फैमिली कुछ भी ना बोल सके, कुछ भी ना कर सके, और उन लोगों को भी अच्छे से पता चल जाए जो लोग मेरे खिलाफ बोलने की सोच भी रहे हैं।
तो भाई यहाँ पे जेठानी जी की ओवर एक्टिंग इनके सपोर्टरों को नज़र आने लगी है। तो भाई जेठानी जी, आपको क्या लगता है कि आपकी गलतियाँ अगर रहेंगी तो आपके ये जो सपोर्टर हैं वो आपको कुछ नहीं बोलेंगे? भाई वो ऐसे वैसे सपोर्टर नहीं हैं। हाँ भाई हम हम तो बोलते हैं, हम तो जिसे सपोर्ट करते हैं उसे करते ही हैं, लेकिन भाई आपके जो सपोर्टर हैं वो बहुत ही अच्छे हैं, हम तो खुद तारीफ़ करेंगे। वो भैया जिसमें गलती देखते हैं वहीं कूद पड़ते हैं और वहीं सपोर्ट करने पहुंच जाते हैं। तो फिर आपको क्या लगता है कि आप सोशल मीडिया पे रहेंगे और आप में कभी गलती ही नहीं निकलेगी या फिर गलती कोई देखेगा नहीं? लेकिन भाई यहाँ पे जेठानी जी की गलतफहमी मुझे लगता है कल से ही दूर होने लगी होगी, क्योंकि इनके कुछ सपोर्टर्स हैं जिन्होंने इन्हें बता दिया है ढंग से कि भाई जेठानी जी जो दो तीन दिन से आपकी videos आ रही है ना, उसमें आपकी एक्टिंग, ओवर एक्टिंग बहुत ज़्यादा दिख रही है, कंट्रोल में हो जाइए और कंट्रोल कर लीजिए। भाई खुद की बेइज्जती हो ही रही है, हमारी बेइज्जती तो मत करो। हमने आपको इतना सपोर्ट किया है, बेचारी बनाया है ना, मासूम बताया आपको, और यहाँ तो आप कुछ और ही नज़र आने लगी हैं। तो भाई थोड़ा कंट्रोल में रहें और ये मासूमियत अपनी मासूमियत ही बनाए रखें, वरना आपकी तो इज्जत जाएगी, साथ में हमारी और चली जाएगी। तो भाई यहाँ पे जेठानी जी दो रिएक्शन चैनल वालों के ऊपर ली हैं लीगल एक्शन। इन्हें उनके सवाल जवाब से इतनी मिर्ची लगी, इन्होंने सोचा अब मुझे कुछ कर लेना चाहिए, है ना, कुछ एक्शन वैक्शन ले लेना चाहिए ताकि इनके मुंह बंद हो जाए। लेकिन मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आ रही, यहाँ पे जेठानी जी को इतनी तकलीफ़ है कि अगर किसी ने इन पे सवाल जवाब कर दिए तो उनके जवाब इन्हें नहीं देने, और ये लोग होते कौन हैं। लेकिन मैं ये सोच रही हूँ कि जब जेठानी जी यहाँ पे गई हैं एक्शन वैक्शन लेने हमारी सरकार के पास, तो भाई वहाँ तो हमारी सरकार भी किसी से किसी को सपोर्ट करती है तो उनसे कई सवाल जवाब करती है, और ये क्या कहती हैं, बिलो द बेल्ट जाके बातें, है ना, तो वो बातें तो वहाँ पे भी होने लगती हैं। जब कहते हैं ना सीधी उंगली से घी नहीं निकलता, तो घी कभी-कभी निकालने के लिए हमें उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है, तो हमारी सरकार भी कुछ इसी टाइप की है ना। भाई ये लगता है जेठानी जी भूल गई हैं कि कुछ कुछ बातें निकलवाने के लिए हमारी सरकार भी बड़ी टेढ़ी होके चलती हैं जहाँ पे ज़रूरत पड़ती है। तो मैं ये सोच रही हूँ जब सारी बातें अगर खुल के आएंगी सरकार जी के पास, मतलब हमारी सरकार के पास, तो जेठानी जी से तो तमाम सवाल इन्हीं से किए जाएंगे, तब तब जेठानी जी क्या करेंगी। और मैं ये भी सोच रही हूँ कि अगर इनकी फैमिली वालों में से कोई भी माता जी हों या फिर सुमित भाई हों, अगर किसी एक ने एक नोटिस डाल दिया इनके ही खिलाफ कि भाई हमारे घर का घर की जितनी भी इज्जत उड़ी है वो इन्हीं की वजह उड़ी है, है ना। हमारी घर की जितनी बदनामी हुई है वो ये, उसका जो मेन रीज़न है वो यही है। सारी जड़ की फसाद तो यही है, हमारी घर की फसादन ही यही है। तो मैं ये सोच रही हूँ फिर क्या होगा। और ज़रा आप लोग सोच के देखें, जेठानी जी ने आखिर फैमिली को इसमें क्यों समेटा हुआ है कि हाँ फैमिली फैमिली की तरफ से मैं कर रही हूँ, क्योंकि आप सबको पता नहीं है जेठानी जी की चालाकी। जेठानी जी को पता था कि अगर इन्होंने फैमिली को नहीं समेटा, इसमें फैमिली का नाम नहीं लिया लीगल एक्शन में, तो यहाँ पे सबसे पहले तो इनसे ही सवाल खड़े किए होंगे और इन्हीं पे सवाल ज़्यादा किए जाएंगे कि भाई आपकी फैमिली के बारे में आपने तो खुद इतना कुछ बोला है ना। तो भाई ये कहती हैं इन सारी चीज़ों को रोकने के लिए इसलिए मैंने ये सारा एक्शन वैक्शन लिया। तो नहीं जेठानी जी, आपने कुछ लोगों का मुंह बंद करने के लिए एक्शन लिया और कुछ लोगों को अपने सपोर्टरों को डराने के लिए आपने ये एक्शन लिया, ठीक है। और वो आपके सपोर्टर मुझे नहीं लगता किसी से डरते वरते हैं, समझ में आई आपको। तो खैर जी, यहाँ पे जेठानी जी की ओवर एक्टिंग अब आप देखते जाएं कैसे कैसे नज़र आई और किस तरीके से यही जेठानी जी सबको सफाइयाँ देती। इनकी व्लॉगिंग कम आने वाली है, इनके रिएक्शन ही आएंगे आने वाले टाइम में। इनकी व्लॉगिंग कम दिखा करेगी आपको, इनकी सफाइयाँ ज़्यादा नज़र आएंगी इनकी ही videos में, उसको आप लोग ज़्यादा इंजॉय करिएगा। और वही चलते चलते मैं बात कर लेती हूँ निक्कू सुमित भाई और वही इनकी छोटी सी गुड़िया रानी, उनकी इतनी प्यारी शॉर्ट वीडियो मैंने देखी, यकीन माने देख करके आंखों में आंसू आ गया था मेरे। वैसे तो मैंने वो विदाई वाली भी वीडियो देखी, वो तो मैंने सच बताऊं तो मैंने बंद कर दी, मैंने देखी ही नहीं, मेरे में हिम्मत नहीं थी, क्योंकि कहते हैं ना हम लोग फिर उसी याद में चले जाते हैं जब हमारी विदाई होती थी, है ना, हुई थी और हमारे पेरेंट्स हम कितना रोए थे, तो इसलिए मैं विदाइयों की जल्दी देखती नहीं हूँ। लेकिन यहाँ पे सुमित भाई की, निक्कू की और वो छोटी सी गुड़िया की जो मैंने शॉर्ट वीडियो देखी थी, क्या ही बताऊँ, मतलब इतनी कमाल की थी वो वीडियो और उसमें मेरे इतने आंसू आए कि वाकई ही एक पेरेंट्स अपनी बेटियों को ना कितने प्यार से पालते हैं। एक बेटा होता है ना वो आपको कहीं नहीं छोड़ के जाता, लेकिन आपकी बेटियां आपको ज़रूर छोड़ के चली जाती हैं। उसे पालो, इतने प्यार से उसकी देखभाल करो। तो मैं इसीलिए कहती हूँ, मेरी बातें शायद कुछ लोगों को बुरा लग जाती, बुरी लग जाती है, लेकिन मैं इसलिए कहती हूँ क्योंकि आज के टाइम में ना बेटियों को और ज़्यादा प्यार से पाला जा रहा है ना, उसकी केयर कुछ ज़्यादा ही होने लगी है। तो इसलिए मैं बोलती हूँ कि कोई भी जो ससुराल वाले हैं ना वो थोड़ा बेटियों को जाते ही उस पर बोझ ना डालें, क्योंकि आज की बेटियाँ जो है ना वो इतनी ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग नहीं होती हैं, क्योंकि वो भी बहुत प्यार से पली होती हैं, तो उन्हें प्यार से ही हर ज़िम्मेदारी को देने की कोशिश करें। धीरे धीरे उन्हें टाइम दें उन जिम्मेदारियों में जाने के लिए ना, वो ज़िम्मेदारी आती है टाइम टू टाइम, वो खुद आ जाती है लड़कियों में। तो खैर जी, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो भाई फटाफट से सब्सक्राइब किया करें, और कमेंट नहीं करते हैं आप लोग तो प्लीज़ कमेंट।